बगट टेक्नो आईटी शोडिशन में आपका स्वागत है मैं आदित्य पंडित आज आप लोगों को मैं भेंडर एसिस्मेंट कैसे करते हैं उसके बारे में बताऊंगा बिसिकली मैंने एक हैंड्बुक बनाया है उसके उपर मैं आपको बताना चाहता हूं यह पूरा फेडिया फॉर्मिट होगा इसके अलग से वीडियो भी बनाये हैं जो आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगा जहां पर डिरेक्ट लाइक के थ्रू से बताया हो तो द है आपका और आप अजिए की तरह या रिसेलर की तरह उस पॉडटको जेंग पर अभी अभी अविलेवल नहीं है और आप वह जेंग पर लाना चाहते या फिर आपका खुद का पोड़क्ट है आप उसको जाना चाहते तो आप हैंडर यहां पर आपको करना पड़ेगा वे इस सेटन सेलर के लिए मेंडेटरी है जैसे कि मैंने बताया पहले के आपस्ट पर जो जदी आप ऐसे-ऊ-या इसेलर आप अपने पॉडट्स को जेम पर लाना चाते तो आपको यहाँ पर वेंडर एसेस्मेंट करना पड़ेगा बेंडर एसेस्मेंट क्वालिटी कंट्रोल पूरा इसको चेक करता है और फिर उसके बाद उसको ऑनलाइन पर पब्लिस किया जाता है बेंडर एसेस्मेंट का एक कुछ फीस है जो डिपेंड करता है आपके और यहाँ पे दो पार्ट है एक से लिए एक फीस और एक without फीस without फीस मतलब आपको एक जमसन मिलता है तो एक जमसन के लिए कुछ documents रिक्वार्मेंट है जिदि वो documents है तो आपको फीस नहीं देना पड़े का और इसकी जो validity होगी वो three years की validity होगा तीन साल के लिए validate होगा तीन साल के बाद फिर से आपको renewal करना है तीन साल के अंदर आप कितने भी products अपने यहाँ पे upload कर सकते हैं multiple products को आप कभी भी निकाल सकते हैं या फिर उसको add multiple products को add कर सकते हैं three years के बाद फिर से आपका यह process आपको फिर से करना पड़ेगा तो देखिए यहाँ पर कैसे करते हैं आपको यहाँ जेम के साइट पर जाना है login के options पर यहाँ पर क्लिक करना है और फिर बाद में यहाँ पर user id पासवर्ड डालिए submit कीजिए जैसे आप login हो जाएंगे वहाँ पर डाल पर अफिर बताया हुगा है वेंटर सेस्मेंट में दो पार्ट मिलेंगे estimate और assessment exemption जैसे कि मैंने में वह बताया था असेस्मेंट में आप जड़ी करेंगे तो आपको payment करना पड़ेगा assessment exemption में आपको payment करने की जरूरत नहीं है आपको exemption मिल जाता है तो देखिए आपर assessment और assessment exams next के pictures में मैंने बताया है तो हम लोग पहले assessment करके देखते हैं और फिर वाड़ में exemption का भी example आपको दिखाएंगे तो create new assessment इसके कुछ policy है आप यहां से पढ़ सकते हैं जो policies होंगे exemption के vendor assessment के लिए और जदे आपको new assessment करना है यहां पर आपको क्लिक करना है new assessment के उपर new assessment के उपर क्लिक करने के बार आपको ऐसा tab आपको देखने को मिलेगा अजे अभी यह manufacturer और OEM नीचे यहां पर reseller भी अभी आता है नए updates में तो आपको यहां पर manufacturer यह OEM यहां पर reseller जैसे भी है आपको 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 क्लिक कर सकते हैं और invite vendor assessment पर आपको क्लिक कर देंगे जो नीचे वाले tab में मैंने दिखा है इसको आपको save and proceed करना है उसके बात है bank account details यह आपको fill करने की जोड़त में यह आपके भी पहले वाला जहां से आपने assessment पहले किया था वहीं से यह figure उठके आने वाला है तो आपको आपके profile से ही आने वाला है यहां पर आपको कुछ fill कर ही है only for products है तो products आपका क्या है वह आपको देखना है जो भी आपके products होंगे आपके बास जो भी products होंगे उसके लिए आपको vendor assessment करने की जोड़त पड़ेगी तापकि जो products है वह products का one by one आपको यहां पे listing करना है यहां पे उस product पे चूज करना है पोड़क का category लेना है उसके बारे में description लिखना है और आपको production capacity परमन डालना है और यहां पे कुछ documents है जैसे कि आपके बास कोई documents है ट्रेड मार्क है और भी दूसरा इसके regarding इस जो आप product अप्लोड कर रहे है उस product के regarding कोई documents है NSIC है यहां पर दूसरे जो भी documents है वह उसको आप यहां पे upload कर सकते हैं आपने OEM का authorization later submit के हुए जड़े आप एजर रिसे लगर रहे तो authorization later submit कर सकते हैं नीचे आपका sold का details है आप यहां पर क्या-क्या यह जो products है आप इसको कितने sold की आप multiple यहां पर आड करना चाहते तो add row add row करेंगे multiple आ जाएगा तो यहां पर multiple भी कर सकते हैं जैसे आप यहां पर कर देंगे उसके बाद आप यह sold का item यहां पर डाल देंगे government private दोनों को आप दिखा सकते दोनों को जिसको आपने sell किया है government और private दोनों का options आता है company का नाम डालिए quantity डालिए amount डालिए और seven proceed पर क्लिक कर देंगे यहां पर भी multiple add row करके multiple आपको yearly के accordingly डेटा डालना है financial details यह आपका ITR जो आपने profile पहले भरा है वहीं से यह भी आएगा यह भी आपको यहां पर फिल करने का options नहीं मिलेगा manually अपने profile में वहां पर tax assessment क्या होगा वहीं से data उठके यहां पर आ जाएगा और बाद में payment यह 13,216 पैमेंट है including GST 11,800 प्लस 18% का GST यह 13,216 होता है यह आपको proceed to pay करना पड़ेगा हम लोग क्योंकि अभी exemption में नहीं है exemption रहेंगा ते यह payment नहीं करना यह आपका internet banking से आपको इस तरह के payment कर सकते है तो जैसे आपका हो जाएगा यह proper process तो फिर हम लोग आगे इसके बारे में discussion करेंगे आगे का कैसा रहेगा हम लोग अभी यहां के इसके दूसरे पार्ट में आपे एज जे एक्जम्शन vendor assessment में हम लोग exemption कैसे लेंगे और आप यहां से जो भी आपको आएगा request होगा आप यहां पर इसको view कर सकते हैं आपको QCI verified हुआ या नहीं हुआ यहां पर देखिए अभी आपको यह टैब में जाना है जिसके जिदे आपको एक्जम्शन लेना है तो यह वाले टैब में जाना यहां पर इस टैब में आपको एक्जम्शन मिलेगा एक्जम्शन में जाके create एक्जम्शन request करना है और फिर आगे का process approximately same रहेगा सिफ documents का process अलग हो जाएगा थोड़ा क्योंकि यहां पर आपको एक्जम्शन के लिए documents अपलोड करने पड़ेगे तो एक्जम्शन के लिए डॉकुमेंट्स क्या-क्या है, देखिए, जदि किसी का टर्न ओवर 500 क्रोर और मोर है, लाश्ट 3 यर्ज में कोई भी यर्ज का, तो उसको एक्जम्शन मिलेगा, अपके कोई पोड़क्ट है, 25,000 पर यूनिट पर पांच लाग से ज़्यादा नहीं, तो आपको मिलेगा, आट, ओफरिंग पोड़क्ट, लाइक, आर्ट क्राफ्ट, हैंडी क्राफ्ट, यह ऐसे कुछ पोड़क्ट्स है, तो उसमें आपको मिलेगा, एक्जम्शन, उनको पैसे भरने की जोड़त नहीं है, जदि आपकी कंपनी, सोसाइट्री, ट्रस्ट या अधर बड़ीज है, त तो भी आपको एक्जम्शन के रिष्ट में आप लोग आते हैं, वो पैमेंट नहीं करना पड़ेगा, या फिर आपके पास UCCC, DRDO या OBS इत्रा से कोई सर्टिविकट मिला हुआ है, तो उसके बेस पर भी आप एक्जम्शन ले सकते हैं, या फिर कोई आपको GM के सेलर से या फिर क्रिएट एक्जम्शन पे क्लिक करेंगे, यहाप अप्लोड करेंगे, जो डॉक्मेंट के लिए एक्जम्शन लिया था आपने, सम्मिट करना है, फिर से आप इसको सम्मिट कर देंगे, तो आपको GM के लिए इस तरह से रिक्वेस्ट आ जाएगा, आपको ऐसा code जा हो जाएगा और आपको आगे का जुमेने पहले बताता प्रोड़क्ट वगरा वह आपको डालना पड़ेगा जैसे एकजम्ट सन्द कर देंगे यहां पर भी सेम प्रोसेस आपको दिखना चालो हो जाएगा आप यहां पे जम्ट सन्द की वेलिए करेगा पास्ट हुए है या पास्ट हो गए हैं तो QCI आपको एक ID और पासवर्ड देगा आपके email ID पर QCI verify करने के बाद जनरली QCI verify करने के लिए three days का time लगता है आपको या तो पास होगे आपका documents होके है product होके है तो आपको verify कर देगा और फिर QCI के आपके side पर आपको एक नया email ID और ID और password मिलेगा जो QCI के side पर चलेगा और वहां पर उसका link भी रहेगा आप वहां पर click करेंगे login ID पासवर्ड डालेंगे यहां पर दो टाइप से QCI इसको verify करता है यहां पर दो पार्ट से होके आपको जाना पड़ता है पहला है desktop assessment और फिर है video assessment ऐसा दो पार्ट रहता है तो देखिए आपके दो स्टेज से आपको गुजरना पड़ेगा आगे desktop assessment और video assessment desktop assessment में आपकी जो भी documents है वहां पर documents वहां पर upload करना पड़ेगा इसके कुछ terms and conditions से उसके accordingly documents जैसे के ITR बगारा सभी documents जो भी आपके पास documents है company regarding वह सब documents और फिर video तीज वीडियो में आप जो documents डाले हैं वो सबका documents का copy और आपका जो आप manufacturer है उसका output का पूरा unit यह सब video application में आपको upload करना पड़ता है फिर यह verify होता है और इसको 15 days का time लगता है 15 days के अंदर यह आपका फिर से QCI इसको verify करता है प्रॉपर विसे चेक करता है यह उनको लगा कि हाँ यह सब प्रॉपर है तो आपका यह desktop और वीडियो वीडियो assessment होने के बाद उसको verify करेंगे QCI और फिर आपका ओज्यों पैनल आप register हो जाएंगा और आपका vendor assessment success हो जाएगा next time आप कभी भी और भी product add कर सकते हैं यह आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो please share करना नहीं बुलिए और हमारे चैनल को subscribe कर लीजिए और हमारे यह पूरे बुक से इसके regarding handbooks दिये हुए है जहां पर हमें as a seller और as a buyer आपका अलग-अलग books है जहां पर हम पूरा का पूरा कवर के हुए इसी तरीके से पूरा handbook है सब भी topics जितने पूरा topics कवर के आप वह हमारी यहां से खरीज सकते हैं नीचे उसको लिंक आपको description में मिल जाएगा